नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा मैथ्स के कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे। दोस्तों मैथ में कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और जिन प्रश्नों को दोस्तों सॉल्व करने में ज़्यादा टाइम लगता है उन प्रश्नों को दोस्तों इस वीडियो में शामिल किया हूँ। और दोस्तों इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन सभी प्रश्नों को बिना पेन उठाए सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। तो आइए दोस्तों देखते हैं मैथ के कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है पार्टनरशिप का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। तो इस टाइप के प्रश्नों को दोस्तों कैसे सॉल्व किया जाता है कुछ ही सेकंड में, तो समझिएगा, प्रश्न को समझिएगा अच्छे से। देखिए प्रश्न कह रहा है दोस्तों, राहुल ने पांच हजार रुपए के निवेश से एक व्यापार आरंभ किया। चार माह बाद चार हजार पांच सौ रुपए निवेशित करके राम भी व्यापार में साझीदार हो गया। दो वर्ष बाद दोनों का लाभ क्रमशः किस अनुपात में बटेगा। पूछ रहा है कि दो वर्षों के बाद जो लाभ होगा वो किस अनुपात में बटेगा, ये प्रश्न पूछ रहा है। तो दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आए तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना होता है। करना क्या होता है, थोड़ा सा प्रश्न समझिएगा, प्रश्न एक बार समझ लीजिए, कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए, तो इस टाइप के कभी भी प्रश्न आएगा तो आप कुछ ही सेकंड में सॉल्व कर लेंगे। देखिएगा प्रश्न समझाने की कोशिश कर रहा हूं, समझिएगा। कह रहा है राहुल है दोस्तों पांच हजार रुपए के निवेश करके एक व्यापार क्या किया, आरंभ किया और चार माह बाद क्या हो रहा है दोस्तों, चार हजार पांच सौ यानी पैंतालीस सौ रुपए निवेशित करके राम भी व्यापार में साझीदार हो जा रहा है, यानी कि शामिल हो जा रहा है। कहने का मतलब है दो वर्ष बाद दोनों का लाभ क्रमशः किस अनुपात में बटेगा। तो देखिएगा दोस्तों इस टाइप के प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे। ये जो राहुल है दोस्तों कितना रुपए निवेश कर रहा है दोस्तों, पांच हजार रुपए। कितना रुपए निवेश कर रहा है दोस्तों, पांच हजार रुपए निवेश कर रहा है। और कितने दिन के लिए कर रहा है, दो वर्ष के लिए। कितने दिन के लिए कर रहा है दोस्तों, दो वर्ष। दो वर्ष में दोस्तों कितने माह होते हैं, महीने कितना होता है, चौबीस। तो पांच हजार गुणे चौबीस, ठीक है। और ये चार माह बाद दोस्तों पैंतालीस सौ पैंतालीस सौ रुपए निवेशित करके राम भी व्यापार में साझीदार हो गया। यानी राम दोस्तों जो है कितना रुपए निवेश कर रहा है दोस्तों, ये कितना रुपए निवेश कर रहा है, पैंतालीस सौ रुपए निवेश कर रहा है। और कितने दिन के लिए कर रहा है दोस्तों, ये चार माह बाद कर रहा है। टोटल व्यापार कितने दिन चला है, दो वर्ष चला है। दो वर्ष में से दोस्तों आप क्या करेंगे, चार माह घटा लेंगे, क्योंकि ये चार माह बाद कर रहे हैं ना, ये चीज समझिएगा, यहीं पे समझने वाली जो बात है वो समझने वाली है, ठीक है। क्या चीज है, ये चार माह बाद दोस्तों क्या कर रहा है, पैंतालीस सौ रुपए निवेश कर रहा है। तो ये पैंतालीस सौ रुपए कितने माह के लिए लगाया दोस्तों, बीस माह के लिए। दो वर्ष में चौबीस माह होते हैं। तो ये जो राहुल है पहला दोस्तों, ये क्या किया है, अंत तक लगाया है, यानी दो वर्ष के लिए लगाया है, जबकि राम है दोस्तों चार माह बाद आया है और दो वर्ष के लिए ये नहीं लगाया है, जो बीस माह बीस माह के लिए लगाया है। तो बस इतना ही लिखना होता है और इसको दोस्तों आप कटा के छोटा कर लेंगे तुरंत आंसर मिल जाएगा। कटाते कैसे हैं देखिएगा, नीचे कितना जीरो है वन टू थ्री, ऊपर भी वन टू थ्री, ये क्या हो जाएगा जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब क्या करेंगे दोस्तों देखिएगा, पाँच से ये कितने बार में कटेगा, पाँच नवा पैंतालीस हो जाएगा। ये दो से चौबीस कितने बार में कटेगा, बारह बार में कट जाएगा। ये तीन से कटेगा, तीन तिरी का नौ, ये तीन चौको बारह। ये अनुपात क्या है दोस्तों फोर बाई थ्री, यानी कि फोर इज टू थ्री के अनुपात में ये क्या होगा दोस्तों, लाभ बटेगा। कह रहा ना लाभ क्रमशः किस अनुपात में बटेगा, फोर इज टू थ्री के अनुपात में। फोर इज टू थ्री दोस्तों किस ऑप्शन में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अगर जो दोस्तों प्रश्न यही रहे और इसमें कुछ रुपए दे दे, यानी कह देता है कभी कभी ना सात सौ रुपए का लाभ हुआ, ठीक है, ये सात सौ रुपए का जो लाभ हुआ इसमें दोस्तों राहुल का को कितने रुपए मिलेगा, तो क्या करते हैं दोस्तों अनुपात बटा अनुपातिक योग, यानी कि सात सौ गुणे, देखिएगा अगर जो यही क्या रेशियो दोस्तों आया है फोर इज टू थ्री का है ना, अगर जो कह दे कि सात सौ रुपए का लाभ हुआ, प्रश्न आगे थोड़ा सा और लंबा बढ़ता है तो क्या होता है, सात सौ रुपए का लाभ हुआ। अब इसमें दोस्तों राहुल का अनुपात क्या होगा, फोर इज टू थ्री, यानी कि सात सौ गुणे फोर बाई चार तीन, अनुपात बटा अनुपातिक योग होता है चार तीन सात, सात से ये क्या हो जाएगा कैंसिल, सात एकम सात यानी सौ, सौ गुणे चार करेंगे तो ये चार सौ रुपए। तो सात सौ रुपए का अगर जो लाभ होता है तो राहुल को कितना मिलता है चार सौ रुपए, और राम को कितना मिलता है दोस्तों तीन सौ रुपए, ठीक है। कहने का मतलब ये क्या है दोस्तों ये, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं इस टाइप के भी प्रश्न आएंगे दोस्तों आप सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों इसके नेक्स्ट लेवल का भी क्वेश्चन मैं कराऊंगा। तो ये प्रश्न तो दोस्तों आप अच्छे से समझ गए होंगे। क्या किया जाता है, कुछ नहीं किया जाता है, बस ये देखा जाता है कि ये राहुल ने जो पहला व्यक्ति है कितने दिन के लिए कितना रुपए लगाया, बस उसका आपस में गुणा कर लेंगे। फिर बटा में देखा जाता है कि अगला व्यक्ति जो आया है वो कितने दिन के लिए कितना रुपए लगाया, बस कटा लेंगे, वो क्या आ जाता है दोस्तों लाभ का अनुपात आ जाता है, और लाभ का अनुपात आ जाता है कितना हो रुपए दे तो आप निकाल लेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, दूसरा प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इस टाइप के प्रश्न पूछे जाए तो आप बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं, बिना एक्स माने इस टाइप के प्रश्नों को दोस्तों सॉल्व कर लेंगे। देखिएगा प्रश्न क्या कह रहा है, देखिए प्रश्न कह रहा है दोस्तों पच्चीस विद्यार्थियों का औसत भार पच्चीस किलोग्राम है, यदि अध्यापक को भी शामिल कर लिया जाए तो औसत भार में एक किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है, अध्यापक का भार ज्ञात कीजिए। इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं, या कह लिया जाता है कि दो व्यक्ति को शामिल कर लिया जाए तो औसत भार इतना हो जाता है दोनों व्यक्ति का, आयु वजन कितना होगा, ऐसे प्रश्न पूछा जाता है। या एक व्यक्ति को शामिल कर लिया जाए तो औसत भार इतना वृद्धि हो जाती है तो उस व्यक्ति का वजन क्या होगा, ये यही प्रश्न बनता है इसी टाइप का, ज्यादा कुछ नहीं किया जाता है। इसके लिए दोस्तों देखिए कैसे सॉल्व किया जाता है, ये प्रश्न को थोड़ा समझिएगा। 25 विद्यार्थियों का दोस्तों औसत भार क्या है, 25 किलोग्राम है। यदि अध्यापक को भी शामिल कर लिया जाए तो औसत भार क्या हो जाता है दोस्तों, एक किलोग्राम बढ़ जाता है, यानी पहले 25 से अब कितना हो जाएगा दोस्तों, 26 हो जाएगा। और अध्यापक को शामिल कर लेंगे तो पहले 25 विद्यार्थी है, अब कितने लोग हो जाएंगे, 25 विद्यार्थी प्लस एक अध्यापक, 26 लोग हो जाएंगे। और पूछ रहा है तो अध्यापक का भार ज्ञात कीजिए। कैसे ज्ञात किया जाता है देखिएगा, ये 25 विद्यार्थी है, औसत भार क्या है 25, यानी कि 25 विद्यार्थी है, औसत क्या है दोस्तों 25 है, तो टोटल वजन क्या हो जाएगा 25 गुणे 25 क्या हो जाएगा दोस्तों 625 हो जाएगा। ठीक है, 25 गुणे 25 कितना हो जाएगा 625, यानी कि टोटल विद्यार्थियों का जो वजन होगा 625 किलोग्राम होगा। और कह रहा है अध्यापक को भी शामिल कर लिया जाए तो औसत भार एक किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है। औसत भार में क्या होती है, एक किलोग्राम की वृद्धि। तो अध्यापक को जब शामिल कर लिया जाएगा तो कितने लोग हो जाएंगे दोस्तों, 25 तो छात्र हैं ही, विद्यार्थी हैं, और एक अध्यापक हो जाएगा तो कितने लोग हो जाएंगे दोस्तों, 26 लोग हो जाएंगे। और औसत भार में भी क्या हो रहा है, एक किलोग्राम की वृद्धि, यानी 25 किलोग्राम में एक किलोग्राम की वृद्धि हो जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों 26। तो ये 26 गुणे 26 क्या होगा दोस्तों, 26 गुणे 26 होता है दोस्तों 676। क्या होता है 676। अब क्या करना है दोस्तों, अध्यापक का वजन पूछ रहे हैं ना, अध्यापक का भार, तो क्या करते हैं दोस्तों ये 26 गुणे 26 यानी जो 676 में से 625 घटा लेंगे, यानी ये 26 लोगों में से 25 लोगों को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, 26 लोगों में से 25 लोग घटा घटा देंगे तो अध्यापक का वजन आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों 676 में से 625 घटाएंगे तो क्या आएगा दोस्तों, 51 आ जाएगा। घटा के चेक कर सकते हैं, 6 में से 5 जा 1, 7 में से 2 जा 5, यानी इक्यावन केजी ये क्या आएगा दोस्तों, ये अध्यापक का वजन आ जाएगा। इक्यावन केजी दोस्तों किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया है। आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी दोस्तों प्रश्न आपके पेपर में पूछा जाएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों जो नए स्टूडेंट है उनके लिए दोस्तों एक बता दूं दोस्तों, ये Pancham Publisher की E-Book है जो आपके दोस्तों आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे दोस्तों आप रेलवे की एग्जाम देंगे, SSC की एग्जाम देंगे, यूपी ट्रिपल एससी की एग्जाम देंगे, या अदर आप दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। दोस्तों इस E-Book में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जो प्रश्न हमेशा परीक्षाओं में रिपीट करते हैं। दोस्तों इस E-Book में आपको 10 प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा प्लस 10 वन लाइनर सेट मिल जाएगा। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है दोस्तों एक लाइन में क्वेश्चन, दूसरे लाइन में आंसर। इससे क्या होगा दोस्तों, आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लेंगे। दोस्तों आपके एग्जाम में एक से दो दिन का भी टाइम है तो इस E-Book को लेकर आप जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगा। दोस्तों इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट प्रश्न दिए गए हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों Pancham Publisher इसकी कीमत एक सौ रुपए रखी थी, लेकिन मेरे कहने में दोस्तों ये E-Book आपको मात्र पच्चीस रुपए मिल जाएगी। इस E-Book को दोस्तों आप ले कहाँ सकते हैं, तो इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, उस लिंक के थ्रू दोस्तों आप इस E-Book को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये E-Book है पीडीएफ नोट्स की तरह आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगी, आप मोबाइल से ही पढ़ सकेंगे। ये मार्केट में ऑफलाइन आपको नहीं मिलेगी। अगर जो दोस्तों आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या होती है दोस्तों Pancham Publisher का कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। इस E-Book को दोस्तों मैं खुद देखा हूँ, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं काफी इंपॉर्टेंट दिए गए हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस E-Book को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों तीसरा प्रश्न है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और इस टाइप के प्रश्नों को दोस्तों सॉल्व करने के लिए आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। समझा रहा हूं, समझिए कैसे सॉल्व किया जाता है। अगर जो दोस्तों इस प्रश्न को आप एक्स मान के सॉल्व करेंगे तो ये प्रश्न दोस्तों एक पेज में सॉल्व होगा, एक पेज में सॉल्व होगा, काफी टाइम लगेगा। और मैं जो समझा रहा हूं दोस्तों इसे आप बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं। तो प्रश्न समझिएगा, प्रश्न कह रहा है ए बी सी की वर्तमान आयु का योग 79 वर्ष है, यानी कि उन्यासी वर्ष है। तीन वर्ष पूर्व, तीन वर्ष पूर्व मतलब तीन वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात two is to three is to five यानी दो अनुपात तीन अनुपात पाँच था। ए की वर्तमान आयु कितनी है, ए की वर्तमान आयु पूछ रहा है। तो दोस्तों थोड़ा सा प्रश्न समझ लीजिएगा, प्रश्न क्या कह रहा है। तो प्रश्न जो थोड़ा सा समझ लेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आप प्रश्न इस टाइप का आएगा तो आप बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए ए बी सी की वर्तमान आयु का योग क्या है दोस्तों, उन्यासी वर्ष है, और तीन वर्ष पूर्व उनकी आयु का रेशियो दिया है, ये अनुपात दिया है two is to three is to five, और ए की वर्तमान आयु पूछ रहा है। तो देखिएगा दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आए तो क्या करना है, ये तीन वर्ष पूर्व कह रहा है ना उनकी आयु का अनुपात है, ठीक है। तो तीन वर्ष पूर्व उनकी आयु का योग क्या होगा, वर्तमान में उनकी आयु का योग क्या है दोस्तों, उन्यासी वर्ष है, और तीन वर्ष पूर्व उनकी आयु का योग क्या होगा, कितने लोग हैं दोस्तों, तीन लोग हैं, तो तीन गुणे तीन नौ वर्ष उसमें क्या कर लेंगे दोस्तों, सब में तो तीन तीन वर्ष पीछे चला जाएगा ना, तो तीन तीन वर्ष सबका पीछे हो जाएगा तीन लोगों में, तो क्या हो जाएगा, नौ वर्ष पीछे हो जाएगा। तो यानी कि तीन वर्ष पहले इनका दोस्तों क्या आयु, आयु का योग आ जाएगा दोस्तों, एज का योग क्या आएगा, 79 में से दोस्तों आप क्या करेंगे, नौ घटा लेंगे, तीन वर्ष पूर्व क्या होगा, सबका तीन तीन वर्ष कम हो जाएगा, यानी नौ वर्ष कम हो जाएगा। तो 79 में से दोस्तों नाइन घटा लेंगे तो क्या हो जाएगा, सत्तर आ जाएगा, ठीक है। उन्यासी में से दोस्तों नौ घटा लेंगे सत्तर, ये क्या आएगा दोस्तों, तीन वर्ष पूर्व इनकी आयु का योग आएगा। और तीन वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात क्या दिया है, देखिए हम तीन वर्ष पूर्व निकाल रहे हैं, क्या दिया है two is to three is to five, और एक की वर्तमान आयु पूछ रहे हैं, तो एक की तीन वर्ष पूर्व आयु क्या होगा, देखिएगा ये एक का रेशियो क्या दिया है दोस्तों, दो रेशियो दिया है, एक का रेशियो क्या दिया है दोस्तों, दो रेशियो दिया ना, तो ये क्या होगा, दो बटा में अनुपात बटा अनुपातिक योग होता है, दो बटा में two plus three plus five, two plus three plus five जोड़ेंगे क्या होगा, दो तीन पाँच, पाँच पाँच दस, दो बटा में दस और गुणे कितना आयु का योग है दोस्तों, तीन वर्ष पूर्व सत्तर वर्ष है, ठीक है, सत्तर वर्ष गुणे सत्तर कर लेंगे, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, सात गुणे दो करेंगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा, चौदह वर्ष।
तीन वर्ष पूर्व ए का आयु क्या आएगा दोस्तों, एज क्या आएगा, चौदह वर्ष आएगा। तो वर्तमान में क्या हो जाएगा, तीन वर्ष जोड़ लेंगे। तीन वर्ष पूर्व ए की आयु चौदह वर्ष है तो वर्तमान में क्या होगा दोस्तों, इसी में हम क्या करेंगे दोस्तों, तीन वर्ष जोड़ लेंगे। चौदह में तीन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, सत्रह वर्ष। सत्रह वर्ष किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर ए में। आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। देखिएगा एक बार और समझाता हूं, देखिएगा बिना पेन उठाए कैसे सॉल्व किया जाता है। उन्यासी वर्ष है दोस्तों, उन्यासी वर्ष ए बी सी की वर्तमान आयु का योग है। तीन वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात दिया है two is to three is to five और ए की वर्तमान आयु पूछ रहा है। तो दोस्तों तीन वर्ष पूर्व इनकी आयु का योग क्या होगा, तीन तीन वर्ष सब में से घट जाएगा तो उन्यासी में से नौ घट जाएगा तो सत्तर वर्ष हो जाएगा। और ए का रेशियो क्या दिया है, दो, और रेशियो बटा क्या होता है, अनुपात बटा अनुपातिक योग, दो तीन पाँच पाँच दस, दो बटा में दस। अगर जो बी का पूछता है तो क्या होता है दोस्तों, तीन बटा में दस गुणे सत्तर, ठीक है, तीन वर्ष पूर्व निकलता है। सी का पूछता तो क्या होता है दोस्तों, पांच बटा में दस, ऐसे निकालते हैं, ठीक है। तो ये पूछ रहा है ए का, दो बटा में दस गुणे सत्तर, ये क्या हो जाएगा, जीरो से जीरो, ये सात दुना क्या हो जाएगा दोस्तों, चौदह, ठीक है, सात दुना क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चौदह वर्ष। ये क्या है दोस्तों, ए की क्या आया, तीन वर्ष पूर्व आयु आया, ठीक है, तीन वर्ष पहले ये आया है। तो तीन वर्ष बाद यानी वर्तमान में क्या हो जाएगा, एक ही वर्तमान आयु पूछ रहा है तो तीन वर्ष बाद क्या होगा, यानी वर्तमान तीन वर्ष बाद कहने का मतलब ये ना सोचिएगा कि तीन वर्ष बाद वर्तमान से, नहीं, तीन वर्ष पूर्व यानी कि वर्तमान में क्या होगा, तीन वर्ष इसमें हम जोड़ लेंगे, चौदह तीन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा सत्रह, और सत्रह किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर ए में। तो आपका ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी प्रश्न आएगा दोस्तों तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। दोस्तों इसमें और भी क्वेश्चन है, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा। और दोस्तों अगर आप मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और Chapter Wise दोस्तों पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए मैं एक चैनल बनाया हूँ जिसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। दोस्तों आप उस चैनल पर जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जहाँ पर दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ और Chapter Wise पढ़ा रहा हूँ। कुछ दिनों में दोस्तों जो हाँ जब वहाँ पे आपकी मैथ की सारी चैप्टर समाप्त हो जाएंगी तो दोस्तों आप भी मैथ के प्रश्नों को सेकंडों में सॉल्व करने लगेंगे, वो भी बिना पेन उठाए। तो मैथ में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होती है दोस्तों उस चैनल पर जरूर जाए, जिसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। और दोस्तों ये सब प्रश्न आपको अच्छे लगे हैं, समझ में आए हैं, तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा। लाइक वाला सिंबल नीचे इस टाइप से बना होगा वहां पे प्रेस कर दीजिएगा, और शेयर वाला सिंबल इस टाइप से बना होगा वहां प्रेस करके दोस्तों फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो उस ग्रुप में शेयर भी जरूर कीजिएगा। और जो दोस्त इस चैनल पर नए हैं, जिनको दोस्तों हमारे वीडियोज की डेली नोटिफिकेशन नहीं मिलती है, नीचे दोस्तों रेड कलर के स्टेप से सब्सक्राइब लिखा हुआ दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके चैनल के साथ जुड़ जाइए। और बगल में दोस्तों बेल आइकन बनेगा, सिंबल बनेगा दोस्तों, ये नोटिफिकेशन बेल आइकन होता है, इसे प्रेस करके ऑन कर लेंगे तो ये ऐसे दिखने लगेगा। जब ये दोस्तों ऐसे दिखेगा तो आपको डेली सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन यानी आप तक मैसेज आएगी। तो दोस्तों सब्सक्राइब और बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।